नमस्कार, मैं संजय सनम यूट्यूब के सभी व्यूवर्स का हृदय से अभिवादन। व्यूवर्स, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि प्रश्न कुंडली के दर्पण में बंगाल विधानसभा चुनाव 2021, हमारा सवाल है, क्या ममता दीदी 2021 के चुनाव में फिर सरकार बना पाएगी? ये सवाल है। अगर सियासत के पटल पर देखें तो भारतीय जनता पार्टी का पलड़ा भारी, लेकिन ग्रह नक्षत्रों की गणित क्या कहती है? प्रश्न कुंडली का अपना महत्व है। जिस वक्त प्रश्न किया जाता है उस वक्त ब्रह्मांड के ग्रह नक्षत्र उस घटना को इंगित करते हैं और वो घटना अक्सर पाई पाई सूत सूत एकदम खरी उतरती है। और आज हम ज्योतिष की इसी गणित का प्रयोग कर रहे हैं। यह सवाल आप सबके जेहन में है, रोमांचक सवाल। पूरे भारत की नज़र है बंगाल के विधानसभा चुनाव पर, भारतीय जनता पार्टी और ममता दीदी के आपसी टकराव पर। सियासती समीकरण अलग हो सकते हैं, अलग दिख सकते हैं, लेकिन होता वही है जो ब्रह्मांड के ग्रह नक्षत्र कहते हैं, जो समय चक्र कहता है। ब्रह्मांड के ग्रह नक्षत्रों को पढ़ने की ये कोशिश मैं आप तक पहुंचा रहा हूं। मुझे विश्वास है आप मेरी इस आवाज़ की क्लिप के साथ ज्योतिष गणना की पूरी क्लिप को देखिएगा, सुनिएगा, समझिएगा और फिर परिणाम से इसे मैच भी कीजिएगा। लेकिन वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइएगा, इसमें कोताही मत कीजिएगा। तो चलिए अब चलते हैं व्यूअर्स, चलते हैं ग्रहों की गणित में। और आप ये देख पा रहे हैं सत्ताईस दो दो हज़ार इक्कीस, आठ बजकर के नौ मिनट चालीस सेकेंड, स्थान था पुणे। और जो सी I L astrology में जो नंबर लिए जाते हैं वो भी संभवतः मैंने चौदह सौ बत्तीस लिए थे, यहाँ आपको दिखा नहीं पा रहा हूँ। अब आप देखिए, मेरा सवाल था पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव 2021 में क्या ममता बनर्जी पुनः सरकार बना पाएगी? अब जब मैंने ममता बनर्जी का सवाल किया है तो भाव कुंडली पे अपन को चलना पड़ेगा। ममता बनर्जी लगन की मालिक, यानी लगन में ममता बनर्जी, सेवंथ हाउस में हुआ उनका अपोजिशन। पहली नज़र में अगर आप देखें तो आपको एक संकेत अच्छा मिलेगा ममता बनर्जी के पक्ष में। ये देखिए मंगल, ये जो मंगल है लगन का मालिक कहाँ बैठा है? सिक्स्थ भाव में। ममता बनर्जी के लिए बड़ा शुभ संकेत है। आप ये देखिए, ये मंगल लगन का मालिक, लेकिन मंगल अगर दशा अंतर में आएगा तभी वो लाभ दे पाएगा। और दशा किसकी चल रही है? दशा है केतु की, बुध की। आपको मालूम है चुनाव हो रहे हैं 27 मार्च से 29 अप्रैल के बीच 8 चरणों में रिजल्ट आ रहा है 2 तारीख को, 2/5/2021। अब आप देखिए यहां पर सबसे बड़ा असर किसका है? केतु का, बुध का, केतु का, बुध का। यानी अंतर, भुक्ति, सूक्ष्म अंतर, सब कुछ केतु और बुध का है। प्राण अंतर में सुबह आठ बजकर के उनचास मिनट तक राहु है, उसके बाद गुरु है, उसके बाद शनि है। अठारह बजकर के चौबीस मिनट के बाद शनि है। हमको चलना पड़ेगा दोस्तों केतु को संभलने, केतु, केतु को समझने के लिए हमको केतु की, केतु की अपनी फाइल में चलना पड़ेगा। और ये केतु की फाइल केतु मंगल की राशि में है, इसलिए मंगल यहां पर एक्टिव हो गया। मंगल चाहे दशा में नहीं हो, लेकिन केतु मंगल भी है, इसलिए केतु जो फल देगा उसमें मंगल भी इन्वॉल्व्ड होगा। और ये एक और छह का जो फल है वह बहुत शानदार ममता बनर्जी के पक्ष में हो गया। हालांकि केतु की जो स्थिति है बारहवें भाव में, वो अपोजिशन का सिक्स्थ भाव हो गया, लेकिन यहां पर केतु ग्यारहवें भाव का भी मालिक बनता है। तो केतु को पढ़ने के लिए केतु की फाइल में चलते हैं। केतु मंगल की राशि में है, बुध के नक्षत्र में है। बुध को देखते हैं क्योंकि नक्षत्र सबसे बड़ा प्रभाव देता है। बुध को जब मैं देखता हूं भाव कुंडली में, बुध सेकंड भाव में बैठा है, लेकिन बुध मालिक किस ग्रह का है, किस भाव का है? मालिक है अष्टम का, मालिक है टेंथ का। यानी टेंथ का मतलब पावर, टेंथ का मतलब कर्म स्थान, कर्म स्थान और अष्टम का मतलब हर्डल्स, बाधा, विघ्न, रहस्यात्मक परिणाम, दुर्घटना, सारी चीजें हैं। अनएक्सपेक्टेड गेन भी है, अनएक्सपेक्टेड लॉस भी है। लेकिन बुध बैठा कहाँ है? बुध बैठा है सेकंड भाव में। आपको ये देखना पड़ेगा, बुध सेकंड भाव में बैठा है। सेकंड भाव अपोजिशन का हर्डल भाव है, सेकंड भाव अपोजिशन का बाधा विघ्न रुकावट है, और सेकंड भाव ममता बनर्जी का बैंक बैलेंस है। यहाँ पर धन की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर सीटों की बात कर रहे हैं। तो ये सीटों का बैंक बैलेंस ये बनेगा बुध। इसलिए केतु ने अपने हिसाब से बहुत अच्छा रिजल्ट अब तक बताया है। अब उसके बाद सूर्य को भी समझना है, शनि को भी समझना है, तो चलिए फिर कस्पल इंटरलिंक को खोल देते हैं और यहां पर समझने में आसानी रहेगी। अब केतु की गणित बहुत आसानी से आप समझते जाइए। पांचवा भाव यहां पे आ रहा है, पांचवा भाव आप जानते हैं ये आपके दोस्तों का भी होता है, ये स्पॉट्स का होता है। पांचवा भाव सातवें भाव का यानी अपोजिशन का गेनर भाव है, तो ये ममता बनर्जी के लिए थोड़ा माइनस, लेकिन आगे की गणित में वन सिक्स सेवन टेन, ये देखिए उपनक्षत्र में ये बहुत शानदार रिजल्ट केतु दे रहा है। ममता बनर्जी भी हैं, ममता बनर्जी का अपोजिशन भी है, लेकिन ममता बनर्जी विनर बन रही है। ममता बनर्जी के साथ सिक्स्थ भाव जुड़ा है, ममता बनर्जी के साथ दसवां भाव जुड़ा है, यानी पावर जुड़ा है, सत्ता जुड़ गई है, केतु ने जोड़ दिया है। इसको हम प्राण कुंडली तक कर लेते हैं, अप टू प्राणा तक कर लेते हैं, इससे और चीजें थोड़ी और डिफाइन होगी केतु की गणित में। और अब देखिए यहां पर वन सेवन यानी दोनों के बीच में टक्कर, यहां पर फिर वन सिक्स सेवन यानी अपोजिशन को हराने की बात। यहां पर केतु बारहवें भाव में बैठा है, अपोजिशन का विनर भाव है, लेकिन चूंकि केतु यहां पोजिशनल स्टेटस में नहीं है इसलिए इसका कोई महत्व नहीं रहता। कुल मिलाकर केतु की ये जो गणित हमने देखी, आप इसको और देख लीजिए, one two three four six eight nine ten eleven twelve यानी बुध, केतु का नक्षत्र बुध, और बुध में कहीं भी सात नंबर नहीं है यानी अपोजिशन नहीं है, कहीं भी पांच नंबर नहीं है, उनकी गेनिंग नहीं है, बारह नंबर अकेला है, उसका कोई खास प्रभाव नहीं पड़ेगा। और ये सूर्य उपनक्षत्र छह दस बारह, ये देखिए ये ममता बनर्जी के लिए फिर पावर भी है, फिर विनिंग भी है, थोड़ा थोड़ा नुकसान होगा, और नुकसान तो ममता बनर्जी ने ऑलरेडी बहुत कुछ कर दिया है, उनके बहुत कुछ खास लोग बीजेपी में शामिल हो गए हैं, तो नुकसान तो ऑलरेडी भुगत चुकी है। ये सिक्स और टेन यानी विनर और पावर दोनों ममता बनर्जी के पास। ये गणित टू थ्री एट इलेवन ये ममता बनर्जी को एकदम क्लियर स्पष्टीकरण दे रही है कि ममता दीदी आपके ग्रह नक्षत्र और जिस वक्त प्रश्न किया गया है उस वक्त की महादशा आपको विनिंग कैंडिडेट बता रही है, यानी आप का प्रश्न जो आपसे आधारित था वो पक्ष में जा रहा है, ये महादशा बता रही है। अंतर्दशा में जाएंगे तो अंतर्दशा बुध की है। चलिए बुध को समझ लेते हैं।
ये रहे बुध महाराज, आठ दस हर्डल है, एक नौ, चलिए ठीक है। वैसे देखा जाए तो एक नौ टेंथ भाव से को नेगेट करता है, लेकिन एक नंबर यहाँ पे है। अब यहाँ पे देखिए टू एट इलेवन, एट का मतलब जैसा कि मैंने आपको बताया हर्डल भी है, बाधा भी है, और एट का मतलब आपके जो अपोजिशन है उसका धन लाभ भी है, उसके सीटों की बढ़ोतरी भी है, लेकिन दो नंबर आपके साथ आया है, इसलिए अपोजिशन का भी हर्डल है और आपका बैंक बैलेंस, आपकी सीटों की गणित भी बढ़ोतरी है। और आगे चलते हैं तो टू थ्री एट नाइन फिर आया है, तो ये ममता बनर्जी के पक्ष में कहीं ना कहीं ये बता रहा है हर्डल्स तो आएगी, लेकिन ममता बनर्जी शत्रु को भी बहुत जबरदस्त हर्डल दे रही है। और आगे चल करके सिक्स नंबर ममता बनर्जी का एक्टिवेट हो गया है, यानी परेशानी झेलेगी, संघर्ष करेगी, एकदम अनएक्सपेक्टेड सिचुएशन में दीदी रहेगी। लेकिन यहां पर छह नंबर एक्टिवेट हो गया है, दीदी विन भी करेगी। अब आगे जब चलते हैं तो टू फोर बारह, यानी दो नंबर भी है, चार नंबर भी है, बारह नंबर भी है, लेकिन यहाँ सात नहीं है या एक नहीं है, इसलिए दोनों का हम महत्व नहीं देंगे। अब तक की गणित ममता बनर्जी के पक्ष में भुक्ति भी बता रही है। आप देखिए ये बुध नक्षत्र स्वामी one two three four six eight nine ten eleven twelve, सात नंबर नहीं है, पांच नंबर नहीं है, ममता बनर्जी का पोजीशन यहाँ नहीं है, बुध यहाँ पर है। अब आप देखिए यहाँ पर छह नंबर है, आठ नौ दस ग्यारह बारह सब है, पर ममता बनर्जी का अपोजिशन फिर नहीं है। यहां पर ममता बनर्जी का अपोजिशन आया है मंगल में, पांच नंबर भी क्रिएट है, उसका फुलफिलमेंट भी है, सात नंबर भी है, लेकिन ममता बनर्जी का एक नंबर भी है, ममता बनर्जी का छह नंबर भी है, यानी दोनों की टक्कर यहाँ कड़ी है। अब हम क्या देखेंगे, अब देखेंगे पोजिशनल स्टेटस बुध किसका ज्यादा परिणाम देगा। तो यहां पर आप फिर देखिए, यहां पर अपोजिशन गायब है, पांच नंबर भी नहीं है, सात नंबर भी नहीं है, इसका मतलब साफ संकेत संघर्ष से उतर निकलेगी। लेकिन ममता बनर्जी को, ममता बनर्जी के ग्रहों की अंतर्दशा भुक्ति भी क्लियर स्पष्टीकरण दे रही है कि ममता बनर्जी के पक्ष का जो ये सवाल है वो ममता बनर्जी के पक्ष में ही जाएगा। यानी सरकार बनाने की स्थिति में ममता बनर्जी को ग्रीन सिग्नल दे रही है दशा और अंतर्दशा, दोनों का ग्रीन सिग्नल मिला है। अब चलिए एक बार फिर हम दशा की तरफ ही चलते हैं।
आप देखिए, अब दशा, अंतर, प्रत्यंतर, सूक्ष्म अंतर, ये सब बुध केतु हैं, तो यहां ममता बनर्जी का पलड़ा पूरा भारी है। अब राहु को यहां देखने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि आठ बजकर के उनचास मिनट पे कोई रिजल्ट नहीं आने वाला। यहां तो मतगणना शुरू होगी। गुरु प्राण है, गुरु को देखेंगे। ये छह बजकर के चौबीस मिनट तक गुरु हैं। चलिए एक बार फिर चलते हैं गुरु की गणित में। गुरु का नक्षत्र चंद्रमा है और शुक्र उपनक्षत्र है। शुक्र उपनक्षत्र है और ये ममता बनर्जी के लिए नुकसान भी है, व्यय भी है, ममता बनर्जी के लिए लाभ भी है, तीसरा घर पराक्रम भी है। शुक्र की गणित थोड़ी उलझी हुई है। चलते हैं गुरु को देखने के लिए एक बार पुनः कस्पल इंटरलिंक में। अब आपको मैं दिखाता हूं गुरु की गणित। गुरु ये माइनस ममता बनर्जी के लिए चार आठ बारह, ये पूरा माइनस है। तीन नौ का कोई इफेक्ट खास नहीं। तीन चार पांच नौ, यहां पर भी अपोजिशन हावी है, यहां पर भी अपोजिशन हावी है, यहां पर सिर्फ ममता बनर्जी का पक्ष बना है और गुरु पोजिशनल स्टेटस है, इसलिए इसका प्रभाव रहेगा। चंद्रमा यहां पर दो तीन चार पांच छह आठ नौ बारह, यहां ममता बनर्जी को थोड़ा नुकसान है, पांच आठ बारह आ रहा है, हालांकि छह भी है, दो भी है, सात भी नहीं है, एक भी नहीं है। शुक्र दो तीन चार पांच छह सात नौ ग्यारह बारह, यहां पर ममता बनर्जी का अपोजिशन फिर भारी है पलड़ा, लेकिन यहां पर आकर के जितना पलड़ा भारी रहता है वो बैलेंस होता है। दो तीन आठ ग्यारह, यानी शनि महाराज के यहां पर न तो एक है, न सात है, न पांच है, ये दो तीन आठ ग्यारह ये ममता बनर्जी के पक्ष में है काफी चीजें। हालांकि आठ नंबर अपोजिशन के पक्ष में भी है, लेकिन दो नंबर और ग्यारह नंबर ममता बनर्जी के पक्ष में है। अगर यहाँ पांच नंबर भी आता तो हम मानते कि अपोजिशन यहां पर भी पलड़ा भारी करके रखा है। लेकिन सबसे बड़ी गणित बदल रही है यहां पर। पोजिशनल स्टेटस में पांच नंबर है, आठ नंबर है, बारह नंबर है, छह नंबर नहीं है। तो ये जो गुरु है, ये प्राण दशा है, ये ममता बनर्जी को टोटल अनफेवर कर रहा है। अब हमारी बात कहां अटक गई? अब हमारी बात अटक गई रिजल्ट अगर यहां तक आता है, मतलब छह बजकर के चौबीस मिनट में यहां से पहले पहले अगर सीटों की गणित पूरी क्लियर हो जाती है परिणाम के पटल पर, तो ममता बनर्जी को जो एक्सपेक्टेड सीटें चुनावी माहौल में बन गई होती है उसमें नुकसान होने की संभावना, यानी शुरुआत में जो ममता बनर्जी गेन करती हुई लग रही थी उसमें कुछ उनको नुकसान होगा। लेकिन मैं ये नहीं कहूंगा कि पूरा का पूरा पासा पलट जाएगा। केतु बुध, केतु बुध, अरे ये तो बेस बना ही चुके हैं, इस बेस पे गुरु कुछ नुकसान करेगा। पर अगर रिजल्ट छह बजकर के चौबीस मिनट के बाद में भी जारी रहता है, उसके बाद में आता है, तो फिर आ जाते हैं शनि महाराज। और चलिए शनि महाराज की फाइल भी खोल लेते हैं। शनि महाराज के ग्रह की फाइल क्या कहती है? तीन नंबर, ग्यारह नंबर, आठ नंबर, ग्यारह नंबर, दो तीन चार छह आठ नौ ग्यारह, दो तीन चार पांच आठ नौ बारह। यहां पर थोड़ा सा माइनस, लेकिन अंततः दो तीन आठ ग्यारह, दो तीन आठ ग्यारह। इसका अर्थ क्या हुआ? इसका अर्थ हुआ कि छह बजकर के चौबीस मिनट तक जो नुकसान ममता बनर्जी को फील हो रहा था, जैसे ही छह बजकर के चौबीस मिनट का दौर निकलेगा, शनि आएगा, उसके बाद ममता बनर्जी को कुछ वापस गेन हो जाएगा, अनएक्सपेक्टेड गेन हो जाएगा। ममता बनर्जी अपने दम पर या फिर आठ नंबर बराबर एक्टिवेट हो रहा है ग्यारह नंबर के साथ, इसका मतलब ममता बनर्जी को कोई रहस्यमय लाभ, कोई सपोर्ट, अनएक्सपेक्टेड सपोर्ट, कोई ना कोई ऐसा लाभ ममता बनर्जी को मिल जाएगा। अगर उनकी सीटें कुछ कम भी रही तो कोई ना कोई सीट जुगाड़ करने वाला उनका साथी तैयार हो जाएगा। लेफ्ट भी हो सकता है, कांग्रेस भी हो सकती है, मुस्लिम जो लड़ने वाले ओवैसी साहब हैं वो भी हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, ये अलग बात है। ममता बनर्जी के पक्ष में अब ये गणित अगर मैं इसे कॉन्क्लूड करूं तो दोस्तों स्पष्ट है, गणित ममता बनर्जी के पक्ष में जा रही है। यानी 2021 में चाहे अभी तक की सियासत का जो समीकरण है वो भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में कितना ही क्यों न दिख रहा हो, लेकिन ममता बनर्जी का छह नंबर, अब आप देखो, आपको एक चीज मैं और दिखाना चाहता हूं, वो भी मैं चाहूंगा कि आप एक बार नजर करो। एक चीज और बहुत उभर करके सामने आ रही है और वो बात है छह नंबर। आप छह नंबर देखो, छह नंबर में मंगल सूर्य, मंगल केतु बुध। देखो केतु बुध आपको यहां पर कितना स्ट्रांग दिख रहा है।
ये छह नंबर में केतु बुध आपको बहुत स्ट्रांग दिख रहा है और जो शत्रु का बारह नंबर है उसको भी देख लो, वहां पर गुरु देखो, ये गुरु आ गया, जो मैं कह रहा था कि प्राण में गुरु खराब है। सूर्य, राहु, राहु का कोई अर्थ ही नहीं है, राहु को हमने उस वक्त भी नहीं लिया था। शुक्र ये फेवर में नहीं लग रहा, बुध यहां पर आया है, तो बुध चूंकि छह में भी है इसलिए ममता बनर्जी को नुकसान वो नहीं करेगा, लेकिन गुरु जरूर करेगा, गुरु जरूर करेगा, जो हमने आपको बताया भी है। लेकिन कुंडली दशा के आधार पर अगर देखा जाए तो वो देखिए केतु बुध, केतु कितने जोर से प्रभावी है, और मंगल को मैं इसलिए ले रहा हूं क्योंकि केतु की राशि मंगल है, यहां पर मंगल है, ये आप देखिए केतु मंगल की राशि में है। इसलिए ओवरऑल सवाल जो मेरा था 2021 विधानसभा चुनाव पश्चिम बंगाल, क्या ममता बनर्जी सरकार बना पाएगी? और जो मेरा ज्ञान, मेरा अनुभव, मेरी सोच, मेरा अध्ययन, ज्योतिष में मैं जितना समझ पाया हूं उस आधार पर मैं ये कहता हूं, ये संभावना बड़ी बलवती है कि 2021 विधानसभा चुनाव ममता बनर्जी के पक्ष में जाएगा, यानी ममता बनर्जी की सरकार बनने की संभावनाएं बनेगी। मैं संभावना ही कह रहा हूं, ये जाएगा जो शब्द मैंने कहा है ये गलत है, मैं ये यही कह सकता हूं कि संभावना लग रही है। मैं इसे रेक्टिफाई कर रहा हूं क्योंकि फुल एंड फाइनल ईश्वर के अधीन है, हम लोगों के अधीन नहीं है। मैं क्षमा याचना के साथ इस बात को रेक्टिफाई करता हुआ कि संभावनाएं बड़ी प्रबल लग रही है कि ममता बनर्जी 2021 विधानसभा चुनाव में बंगाल में पुनः आ रही है। ये ममता बनर्जी के आने की संभावनाएं हम बता रहे हैं, ग्रह नक्षत्र की गणित बता रही है। तो व्यूअर्स, वीडियो को बहुत ज़्यादा लंबा नहीं करूंगा, पर इतना ज़रूर कहूंगा कि सियासत के पटल पर जो दिख रहा है वो ग्रह नक्षत्रों के पटल पर दिख नहीं रहा, उसका कुछ उल्टा लग रहा है। यानी भारतीय जनता पार्टी सियासती माहौल में बहुत मजबूत लग रही है, लेकिन ग्रहों की गणित में ममता बनर्जी बहुत मजबूत लग रही है। तो व्यूअर्स, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर अगर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर मेरे ज्योतिष मित्र इस वीडियो को देख रहे हैं, उनकी अगर कुछ राय बनती है, कमेंट बॉक्स पर वो अपनी बात जरूर कहें, ये मेरा निवेदन है। तो बहुत बहुत आभार, नमस्कार।